नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि खरकाटे और मेरा YouTube channel Mechanic Gyan में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं excavator PC two hundred KOMATSU engine S six D one zero two E one का pump कैसा फिटिंग करते हैं, pump का टाइमिंग क्या है और इंजन का टाइमिंग क्या है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों पिछले वीडियो में हमने दिखाया था कि टाटा 407 का क्राउन पिनियन कैसा सेट करते हैं। अगर उस वीडियो को अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा है तो हमारे आई बटन को क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट थी, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दीजिए दोस्तों, ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले वो नोटिफिकेशन के थ्रू आपको मिले। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं एक छोटा सा इंट्रो के बाद। तो देख सकते हैं दोस्तों हम आ चुके हैं KOMATSU इंजन के पास और हमें pump फिटिंग करना है। तो pump फिटिंग करने के लिए दोस्तों सबसे पहले हमें इंजन की टाइमिंग मिलाना है। तो चलिए हम इंजन घुमाकर पहले इंजन का टाइमिंग सेट कर लेते हैं। तो दोस्तों ये है इंजन का टाइमिंग सेट करने वाला प्लग। तो दोस्तों इस प्लग को हमें कहाँ डालना पड़ता है हम दिखाते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों जिस जगह पे pump फिटिंग होता है जस्ट उसके नीचे एक ब्लॉक में का जो टाइमिंग प्लेट होता है उसमें एक होल होता है। उस होल से केम शाफ्ट के गियर में एक छोटा सा पॉइंट होता है जो होल का, जो ये प्लग उससे जाके उस होल में घुस जाना चाहिए। घुसना ऐसा चाहिए कि एकदम फ्री होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो देख सकते हैं ये सामने में पॉइंट, ये पॉइंट और ये देख सकते हैं ये गियर के ऊपर ये पॉइंट दिया हुआ है सेंटर में। तो ये पॉइंट से ये पॉइंट एकदम मैच हो जाना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा हो गया इंजन का एक्यूरेट टाइमिंग। ठीक है दोस्तों, और देख सकते हैं दोस्तों ये है इंजन KOMATSU का हम, और ये है PC-200 में excavator में। तो चलिए हमारा इंजन का टाइमिंग फिटिंग हो चुका है। तो हम ये प्लग को एनाबोन लगाकर हम इसे फिटिंग कर देते हैं। फिटिंग ऐसा करना है दोस्तों कि प्लग हल्का सा बाहर खींच के रखना है ताकि इंजन लॉक ना हो। ठीक है, दूसरा चीज़ हम आ जाते हैं अब pump के ऊपर। तो चलिए हम pump का भी दिखा देते हैं। फ़िलहाल ये है दोस्तों प्लग जो pump को लॉक करके रखता है। तो चलिए हम सबसे पहले प्लग खोल लेते हैं और उसके बाद में हम बताते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया प्लग और ये हो गया लॉक पिस्टन। तो इस पिस्टन में देखो दोस्तों ये देख सकते हैं ये pump में ये जो एक पट्टी सी दिख रही है छोटी सी, और ये हो गया पिस्टन। तो इस पिस्टन में एक कॉलर बना हुआ है, ये कॉलर से वो कॉलर मैच हो जाना चाहिए। तो ये हो जाता है दोस्तों pump लॉक, ठीक है। ये अभी pump हमारा लॉक पोजीशन पे है, ठीक है। अब हम इसको अगर निकालते हैं और ऐसा लगा देते हैं, उसके बाद हम प्लग को लगा देते हैं तो ये pump हो जाता है अनलॉक। बट अब हम ऐसा नहीं करेंगे, फ़िलहाल हमें अभी pump को लॉक रखना है जब तक कि इंजन में फिटिंग नहीं हो जाता है तब तक। और इंजन में फिटिंग होने के बाद में हम उस पिस्टन को घुमा देंगे, ठीक है दोस्तों। तो देख सकते हैं इससे हम थोड़ा बहुत आगे पीछे pump को रिटायर कर सकते हैं। जो ये pump का होल है ये लॉन्ग इसीलिए दिया होता है कि हल्का रिटायर कर सकते हैं या एडवांस कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, तो हमने बता दिया pump का और दूसरा बता दिया इंजन का, तो ये दोनों समझ गए। अब हमें pump फिटिंग करना है दोस्तों, तो चलिए हम pump फिटिंग करना स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों pump को एकदम सेंटर में रख के एकदम चिपका दीजिए। उसके बाद दोस्तों हमें pump के सामने का जो सॉफ्ट का बोल्ट होता है, सॉरी नट होता है, उस नट को टाइट कर लेंगे। तो टाइट इतना करना है दोस्तों, वो pump अपने आप खींचते हुए चिपक जाएगा। तो चलिए हम नट लगाकर इसे टाइट करते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, हम नट आपको दिखा देते हैं। तो ये है दोस्तों नट और ये है pump का नट। तो चलिए पहले हम pump का मेन शाफ्ट वाला नट को टाइट कर देते हैं, तो pump एकदम बॉडी से चिपक जाएगा। ठीक है दोस्तों। दोस्तों ये KOMATSU इंजन जो है दरअसल ये टाटा कॉमिस सिक्स बी टी के ही तरह है, सेम टाइमिंग उसी प्रकार से लगता है इसका। अगर इस इंजन को अगर बनाना है आपको तो टाटा कॉमिस सिक्स बी का ओरिजिनल सामान अगर इसमें डालते हो तो टोटली पूरा सामान उसका फिटिंग हो जाता है। एक चीज़ का कभी भी ध्यान रखना दोस्तों, KOMATSU इंजन में ख़ास तौर पे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब हम pump के सारे चारों नटों को टाइट लगाकर लगा लेते हैं और लगाने के बाद में हम इसे फटाफट टाइट कर लेते हैं, ठीक है दोस्तों। फिर और आगे हम चलते हैं, ठीक। तो दोस्तों अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही दोस्तों बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। इससे क्या होगा कि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करता हूं तो वो आपके नोटिफिकेशन बार जो होता है उसमें आपको मैसेज की तरह नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा। तो आप उसको क्लिक करके डायरेक्ट हमारे वीडियो पर पहुंचकर आप उस वीडियो को देख सकते हो।
तो इसके लिए क्या करना होगा दोस्तों, सबसे पहले तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, दूसरा बेल आइकन को क्लिक करना होगा, तभी ये आपको आएगा दोस्तों। दोस्तों हमने अपने चैनल पे बहुत अच्छे अच्छे वीडियो अपलोड किया है मैकेनिकल से एंड हाइड्रो हाइड्रोलिकल से रिलेटेड। आप हमारे चैनल पर सारे वीडियो जाकर देख सकते हैं, बहुत अच्छी अच्छी वीडियो हैं दोस्तों। करीबन हमने 190 वीडियो अपलोड किया है दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी हमारी तो लाइक करना दोस्तों, आपकी एक लाइक से हमारा मनोबल बढ़ता है दोस्तों और अच्छे अच्छे वीडियो बनाने की हम कोशिश करते हैं। तो चलिए दोस्तों हम फटाफट pump को टाइट कर लेते हैं और उसके बाद में हम pump को अनलॉक कर देंगे। तो चलिए हम सबसे पहले तो पंपों को सारे टाइट कर लेते हैं। तो pump भी टाइट करना है दोस्तों, तो किस प्रकार से pump टाइट होता है देख सकते हैं। इसमें 12 इंची का एक्सटेंशन प्लस यूनिवर्सल एंड गोटी एंड टी हैंडल या फिर रेचिट। ठीक है दोस्तों, यूनिवर्सल से हम आड़े टेढ़े कैसे भी नट को टाइट कर सकते हैं। तो चलिए हम ब्लॉक के अंदर के साइड के नटों को टाइट कर दिए हैं। अब हम बाहर साइड के दोनों नटों को टाइट कर देते हैं दोस्तों। उसके बाद में हम pump अनलॉक करना दिखाते हैं। दोस्तों हमने बहुत अच्छी अच्छी वीडियो बना रखी है दोस्तों। फ़िलहाल तो हमने अभी कोमात्सु पीसी 130 का स्विंग मोटर ओपन किया है, उसका हमने इंजन भी ओपन किया है फोर सिलेंडर का, और हमने ईटन गियरबॉक्स का नाइन स्पीड गियर भी ओपन किया है। तो ये सब आने वाले वीडियो हैं दोस्तों, तो इसीलिए एक लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो बिल्कुल बनता है। हम ये सारे वीडियो अपलोड करेंगे दोस्तों। तो देख सकते हैं दोस्तों हमने सब टाइट कर दिया है pump को बढ़िया से। अब उसके बाद में हम pump को अनलॉक कर देते हैं दोस्तों। अगर दोस्तों pump को अनलॉक नहीं करेंगे, भूल जाएंगे, तो पट्टी जो पिस्टन होता है वो टूट जाएगा और pump में वो उसकी एमरी जाने से pump ख़राब हो सकता है। तो pump फिटिंग करने के बाद में ये ध्यान रखें दोस्तों कि pump को अनलॉक करना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, तो देख सकते हैं अब हम इसे घुमाकर उसमें फिटिंग कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये हमने प्लग में फिटिंग कर दिया और प्लग से हम सीधा डायरेक्ट pump में फिटिंग कर देते हैं और इसके बाद हम इसे टाइट कर देते हैं दोस्तों। तो इससे हो गया हमारा pump अनलॉक। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों हम इसके बाद जो वीडियो अपलोड करने वाले हैं दोस्तों, हम वो करने वाले हैं स्विंग मोटर कैसा डिसमेंटल करते हैं और उसमें प्रॉब्लम क्या आ रही थी और हमने किस लिए ओपन किया है उसको, वो सारे हम नेक्स्ट वीडियो में बताने वाले हैं दोस्तों। उसके बाद हम ईटन गियरबॉक्स का भी वीडियो अपलोड करेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों हमारा pump अनलॉक हो चुका है, हमने सारा कुछ सब टाइट कर दिया है। अब हम pump की जो मेन शाफ्ट का नट है उसे हम फुल टाइट कर देते हैं और फुल टाइट करने के बाद दोस्तों हम सामने का pump का जो कैप होता है वो कैप को भी हम फिटिंग कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो देख सकते हैं हमारा pump टाइट हो चुका है और ये है pump का मेन जो शाफ्ट के सामने में कैप लगता है, तो इसमें एक ओरिंग लगी होती है दोस्तों, उस ओरिंग के ऊपर एनाबोन लगा दीजिए ताकि उससे ऑयल ऑयल लीकेज ना हो और इसे हम अच्छे से टाइट कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों कैसा लगा हमारा वीडियो, वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं और वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक करना दोस्तों और एक सब्सक्राइब तो बनता है। फिर किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।